दोस्तों, कैसे हैं आप? चार लाख डॉलर का इल्लीगल सामान किसी प्लेन में ले जा सकते हैं? इसका सही उत्तर है कि आप ऐसा नहीं कर सकते। लेकिन भाई, कुछ चतुर बदमाशों ने ऐसा करने की कोशिश की है, वो भी ऐसे तरीकों से जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। लेकिन क्या आपने कभी ये देखा है कि कोई आदमी कछुए को केएफसी का बर्गर बना रहा हो या एक महिला अपने पति की डेड बॉडी हवाई जहाज़ में ले जा रही है? तो दोस्तों, अपनी खुली आँखें रखो, क्योंकि जैसा दिखता है सब वैसा होता नहीं। इसलिए आज हम इतिहास के सबसे चतुर तस्करों को देखने जा रहे हैं। असामान्य सस्पेक्ट। हाँ, तुम्हें एक नया जासूस होना चाहिए। क्या आपको लगता है कि आप हमारी मदद उस इंसान को पहचानने में कर सकते हैं जिसके बारे में हमारा मानना है कि वो देश में अवैध तस्करी कर रहा है? बताइए, आपको निम्नलिखित पाँच सस्पेक्ट में से कौन सा दोषी लगता है? तैयार हो? ठीक है, ये रहे वो suspect. Suspect one, suspect two, suspect three, suspect four और सस्पेक्ट फाइनली फाइव। आपने अपने उत्तर कमेंट सेक्शन में लॉक करना ना भूलें। मैं आपको एक सेकंड का समय देता हूँ। ठीक है, तैयार हैं? अगर आपने सस्पेक्ट नंबर फाइव कहा है तो आप सही हैं। मुझे पता है ये चौंकाने वाला है ना। साल 2007 की बात है, ऑस्ट्रेलिया के कस्टम ऑफिसर्स ने इस मिस्टर पोटैटो हेड को लगभग 10.5 औंस अवैध टेबलेट्स को ट्रांसपोर्ट करते हुए पकड़ा था, जिन्हें उसने अपने पीछे के रास्ते में छुपा कर रखा था। अरे नहीं, वहाँ नहीं, मेरा मतलब है कि उसके वास्तविक पीछे के मार्ग से, जहाँ वो अपने चेहरे के अतिरिक्त हिस्से रखता है। एक्सपर्ट का कहना है कि इस इलीगल सामान की कीमत लगभग तीस हज़ार डॉलर हो सकती है। बाप रे, आपको इसको देखना पसंद नहीं है? एंडी ने खेलना बंद कर दिया था, इसलिए खिलौने अपराध में बदल गए। लेकिन आपने ये कैसे किया? अगर आप दोबारा जाना चाहते हैं तो मुझे पांच नए सस्पेक्ट मिले हैं। ठीक है, suspect number one, suspect number two, suspect number three, suspect number four and last but not the least suspect number five. हम्म भाई वो पांचवें सस्पेक्ट मुझे घटिया लग रहा है। ठीक है, उत्तर के लिए तैयार हो? तो अगर आपने सस्पेक्ट नंबर फोर कहा है तो जनाब आप अपनी पीठ थपथपा लीजिए। जी हाँ, बात है साल 2012 की। एक आदमी को तब पकड़ा गया था जब वो एक फायर आर्म की तस्करी ग्रीन एयरपोर्ट रोड आइलैंड पर कर रहा था, जिससे उसने बच्चों के पसंदीदा खिलौनों के बीच में छिपाया था। यह खुद एक प्रसिद्ध माउस था। ऐसा लगता है कि क्लब हाउस के सामने कुछ मुश्किल वक्त आने वाला है। कह सकते हैं कि पहली बार इतना बुरा नहीं है, लेकिन कुछ मुश्किल मामलों पर आपका क्या कहना है, बताइए। नॉट सो स्लै सर्कमफेगल्स। क्या कोई और भी नर्वस फ्लायर है? मुझे अपनी माँ के बिना हवाई जहाज़ पर चढ़ने में बहुत डर लगता है और मैं अकेला ऐसा नहीं हूँ। साल 2008 में मियामी हवाई अड्डे पर एजेंट्स ने किसी को कस्टम के माध्यम से उसकी मम्मी को चुराने की कोशिश करते हुए पकड़ा। फ़र्क सिर्फ ये था कि उनकी इस मम्मी की उम्र लगभग तीन हज़ार साल से भी ज़्यादा थी। क्या? जी हाँ, मैंने मम्मी कहा, ना कि मोमी। बता दूं कि ये ताबूत राजकुमार इमेसी का था। ये कुछ कोटि के रईस राजकुमार थे। हालांकि सच कहूँ तो वो अब इस ताबूत के अंदर नहीं था, लेकिन फिर भी एक खाली ताबूत को देखने पर आपके दिमाग में ये सवाल ज़रूर आएगा कि इक्कीसवीं डायनेस्टी का ये सामान आखिर यहाँ पर आया कैसे, है ना? खैर, जिस बात ने अधिकारियों को हैरान कर दिया वो इस अजीब कलाकृति के साथ शिपिंग दस्तावेजों की कमी थी। आपको लगता होगा कि प्राचीन ताबूत को इजिप्ट से मियामी तक लाने के लिए बहुत सारे दस्तावेजों और इजिप्ट की सरकार से मंजूरी की जरूरत होगी, है ना?
खैर, इसके पीछे कुछ भी नहीं था और जब इन्वेस्टिगेटर्स ने अपनी जांच को एक कदम आगे बढ़ाया तो उनको पता चला कि ताबूत को इजिप्ट से तस्करी करके बहुत पहले लाया गया था, लगभग 1970 के दशक में। तो सालों तक अंडरग्राउंड छुपे रहने और एक प्रदर्शनी के हिस्से के रूप में समय बिताने के बाद जब ये 2007 में मैड्रिड से मिला तो इम्पोर्टर इसे अमेरिका में ले जाने की कोशिश कर रहे थे ताकि उन्हें उसके लिए एक हाई प्रोफाइल खरीदार मिल सके। फिर भी न्याय की जीत हुई और इस अनमोल राजकुमार को वापस इजिप्ट को साल 2010 में लौटा दिया गया, जहां से वो आया था। अब हमें बस ब्रिटेन को कन्विंस करना है कि जितना भी सामान उन्होंने चुराया है वो सारा का सारा वापस कर दें। आज़ादी का मामला। जानना चाहते हैं मैं तस्करी के जीवन से दूर क्यों रहता हूँ? क्योंकि मैं जेल जाने के लिए तैयार नहीं हूँ। कैलाबोज में कोई चिक फिले नहीं है और पापा को उनके वफल फ्राइज की ज़रूरत है और सिर्फ मैं ऐसा नहीं हूँ जो क्लिंक के लिए उत्सुक नहीं हूँ। एब्रेन जोस वर्गास गार्सिया ने अपने जीवन के 9 साल और 8 महीने वेनेजुएला की जोस एंटोनियो एंजोटेगुई जेल में बिताए थे, जब वे कार डकैती के लिए पकड़े गए थे। लेकिन एब्रेन ने तय कर लिया था कि अब बहुत हो गया, इसलिए उसने खुद को वहां से निकालने के लिए एक मास्टर प्लान तैयार किया। लेकिन इसमें कमी सिर्फ ये रही कि जैसा उसने सोचा था वैसा नहीं हुआ। देखिए, जब उसकी प्यारी सेनोरिटा एंटोनिएटा रोबल सऊदा एब्रन से मिलने जेल में आई तो गार्ड उसकी मदद नहीं कर सके। लेकिन हैरान करने वाली बात यह थी कि वो अपने पीछे एक विशाल गुलाबी सूटकेस क्यों खींच रही थी। लेकिन इस बात ने ज्यादा उलझन में तब डाल दिया जब वे वहां से चले गई और अचानक उस सूटकेस को खींचने में मुश्किल होने लगी, इसलिए उन्होंने उसको रोक लिया। और जब उन्होंने उस सूटकेस को खोला तो जेल के गार्ड ने एब्रेन को अंदर घुसा हुआ पाया। हम्म, मेरे प्यारे प्रभु, क्या आप मेरे साथ कोई मजाक कर रहे हो? वो कहते हैं अपनी परेशानियों को अपने साथ मत घसीटो, लेकिन उसने खुद को अपनी परेशानियों और रीढ़ की हड्डी की समस्याओं को सालों के लिए पैक कर लिया। गार्ड ने तुरंत उसे उसकी कोठरी में वापस डाल दिया ताकि वो लंबे समय तक इस बात पर विचार कर सके कि उसने क्या किया है। साथ ही एंटोनिएटा को भी हिरासत में ले लिया था। अरे कम से कम अब इन स्टार क्रॉस प्रेमियों को फिर भी अलग तो नहीं रहना पड़ेगा, शायद वे साथ साथ सेल में रहने के लिए पूछ सकते हैं। तो स्टार क्रॉस प्रेमियों, एंटोनिएटा और एब्रिन की तरह मेरे लाइक और सब्सक्राइब बटन भी एक पैकेज में आते हैं, तो आप उनके प्रति कुछ स्नेह क्यों नहीं दिखाते? और बदले में मैं और ज़्यादा विश्वसनीय कंटेंट के साथ इस डील को मधुर बनाऊंगा। ठीक है, चलिए अभी की वीडियो वापस आते हैं। सांप तस्कर। तो दोस्तों, शरारती पदार्थों, हथियारों और लोगों के बाद अब ये आपको आश्चर्य की बात लग सकती है कि वाइल्ड लाइफ दुनिया की चौथी सबसे मूल्यवान अवैध इकोनॉमी है। मैं आपको बता दूं, हर साल ये क्रिमिनल बाजारों के लिए 20 अरब डॉलर की आश्चर्यजनक कमाई करता है। क्योंकि सारे जानवरों को निजी तौर पर पालने पर रोक लगा दी गई है, इसलिए अपराधी अक्सर उन्हें बहुत ज़्यादा कीमतों पर बेच सकते हैं और कम से कम नॉर्वे का एक नागरिक तो यही उम्मीद कर रहा था। तो जब उसकी तलाशी ली जा रही थी तो उसका भंडा फूट गया, क्योंकि अधिकारियों ने देखा कि उसकी शर्ट के नीचे कुछ लगातार हरकत हो रही थी। लेकिन मुझे नहीं लगता कि वे उसके लिए तैयार थे जो असल में वहां पर छिपा था। जी हाँ, वहाँ कम से कम चौदह अजगर उसकी कमीज के नीचे थे, जिन्हें अलग अलग मोजों के अंदर लपेटा गया था। बाप रे, सांप!
भाई, ये तो वाकई में खतरनाक है। खैर, वे सारे अभी बच्चे ही थे, लेकिन किसी भी जानवर के साथ ऐसा करना क्रूरता का काम है। और बस इतना ही नहीं, जब अधिकारियों ने उससे अपनी पतलून उतारने के लिए कहा तो उन्हें उसकी टांगों पर टेप से चिपकाए हुए दस और डब्बे मिले, जिनके एंड एल्बिनो गेको छिपकलियाँ से भरे हुए थे। नॉर्वे में कई प्रकार के रेप्टाइल्स को पालतू जानवर के रूप में रखने पर रोक लगाई गई है, इसलिए रेप्टाइल्स की तस्करी करना बहुत ही कॉमन बात है। फिर भी इस चालाक अपराधी को उसके दुष्कर्मों के लिए भारी जुर्माना देना पड़ेगा, और ये बिल्कुल सही भी है। आपके ऊपर जर्दी। किसी भी प्रकार का स्मगलर होने का असली जोखिम पकड़े जाने का होता है, और आप ऐसे इंसान नहीं बनना चाहेंगे जिसके चेहरे पर अंडे हों, है ना? खैर, आपको बता दूँ कि जेफरी लैंड्रम के लिए उनकी सबसे बड़ी चिंता हर जगह अंडा प्राप्त करने की थी। साल 2018 में उसे लंदन के हीथ्रो हवाई अड्डे पर पकड़ा गया था, जब उसके पूरे शरीर पर बंधे हुए लगभग 19 रेयर पक्षियों के अंडे थे। लेकिन कैसे? खैर, शायद इस तरह के एक यंत्र के साथ जेफरी ने यह कोशिश की कि वे 17 रेयर बाज अंडे, एक चील का अंडा और एक गिद्ध के अंडे को अपनी छाती में छिपाएँगे। और साथ ही उसके पास एक इंक्यूबेटर में दो चूजे भी थे जो उसके उतरने से पहले ही फूट चुके थे। आपको बता दूँ, पक्षी के काले बाजार में इन अंडों की आश्चर्यजनक कीमत एक लाख पच्चीस हजार डॉलर हो सकती है। और ये पहली बार नहीं है कि पाब्लो एग एस्कोबार यहाँ पर पकड़ा गया था। इससे पहले 2010 में उसे दुबई में रोका गया था, जब उसने अपने पेट पर 14 पेरेग्रीन बाज के अंडे बांधे थे और 30 महीने की जेल में डाल दिया गया था। और फिर 2015 में उसे बाज के अंडे चुराते हुए पैटागोनिया में पकड़ा गया था। भाई, ये सब होने के बाद आप बैग को सुरक्षित करने का कोई बेहतर तरीका सोचेंगे? खैर, एल एफ ए का कहना है कि ये सब पैसे के लिए नहीं कर रहा है, बल्कि उसने कहा कि वो पक्षियों की रक्षा करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि पेड़ों की कटाई के कारण उनका मूल निवास स्थान नष्ट होता जा रहा है। लेकिन ये बर्ड ब्रेन वाला बोजो इस बात पर विचार नहीं करता है कि जब इन अंडों से बच्चे फूटेंगे तो चूजों को अपने हाथों से पालना पड़ जाएगा, और एक बार जब उन्हें इंसानों द्वारा पाला जाता है तो उन्हें जंगल में वापस भेजना संभव है। तो जेफरी जितना रोक रहा है उससे कहीं ज्यादा नुकसान पहुँचा रहा है। भाई, ये सब बकवास है सच में। Perfect crime. चाहे आपको कुत्ते पसंद हो या बिल्लियां, हम सभी अपने पालतू जानवरों से प्यार करते हैं, लेकिन कुछ बिल्लियां बड़ी किटी के लिए मोटी रकम खर्च करने के लिए तैयार हो जाइए। बात है साल 2022 की। थाईलैंड की पुलिस ने एक ऐसा स्मगलर का भांडाफोड़ किया जो 4 महीने के बाघ के बच्चे को बेचने की कोशिश कर रहा था, जो नॉन थाबुरी के पार्किंग स्थल में हो रहा था। ठहर जाओ, आखिर आप सिक्योरिटी के होते हुए बाघ को कैसे ले जा सकते हैं? ये दूसरी अजीब चीज़ है जो आसपास होते हुए दिख रही है। पकड़े जाने के बाद उन लोगों ने स्वीकार किया कि उन्होंने बाघ के इस बच्चे को अपने देश में पड़ोसी देश लाओस से लाया, तो शायद उन्होंने इसे कार के पीछे रखकर लाया और सभी स्थानों के फेसबुक पर इसका विज्ञापन कर रहे थे। तो अभी अगर आप ये सोच रहे हैं कि एक बाघ के बच्चे की कीमत कितनी होगी, तो वो उसके लिए बारह हज़ार डॉलर से कम की मांग कर रहे थे। लेकिन इससे पहले कि आप अपने पैसे गिनना शुरू कर दें, आपको बता दूँ कि निजी तौर पर बाघों को पालना थाईलैंड में उन्नीस सौ बानवे से बैन है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसने पियावान प्लारसन को कैरोल बास्किन बनने की इच्छा ज़ाहिर करने से रोक दिया। अधिकारियों ने उसे अजीब व्यवहार करते हुए नोटिस किया जब वे फ़्लाइट के लिए चेक इन कर रही थी, जब वो स्वर्ण भूमि से ईरान जा रही थी। उसका सूटकेस बहुत ही बड़ा लग रहा था, इसलिए कर्मचारियों ने इसे स्कैन किया और पाया कि बाघ के खिलौनों के बीच में छिपा हुआ एक असली दो महीने का बाघ था। इस छोटे बच्चे को उड़ान के दौरान बेहोश करने के लिए जो भी दवा दी गई थी, उससे उसको बड़ी नींद आ रही थी, लेकिन शुक्र है कि उसे कोई नुकसान नहीं हुआ। इस जुर्म के लिए पियावान को लगभग चार साल तक की जेल हो सकती थी और तेरह सौ डॉलर का जुर्माना भी। फिर भी चीज़ें बहुत ख़राब हो सकती थी। भाई ज़रा कल्पना कीजिए कि सामान के पीछे बैठे हुए इंसान के पास से एक बाघ का बच्चा कूद रहा हो। आप चेक इन करने की कोशिश कर रहे हो। भाई ये छुट्टियों की अब तक की सबसे ख़राब शुरुआत होगी, है ना? इसे ट्रंक में फेंक दो। मैं उस समय को कभी नहीं भूलूँगा जब मेरे पिता ने मुझे शेड के पीछे धूम्रपान करते हुए पकड़ा था। पकड़ने के बाद उन्होंने मुझे सिगरेट का पूरा पैकेट खत्म करवाया और उसके बाद मुझे सबक सिखाया। फिर भी ये और भी ज़्यादा बुरा हो सकता था। साल 2015 में रशियाई तस्करों के एक ग्रुप का भांडा तब फूटा जब वे एक खोखले पेड़ के तने के अंदर पाँच लाख बेलारूसी सिगरेट की तस्करी करने की कोशिश कर रहे थे। भाई सिर्फ़ इसके बारे में सोचने से ना मेरे फेफड़े दुखने लगे, क्योंकि देखिए इन सिगरेट को ब्रिटेन और जर्मनी की ओर ले जाया जा रहा था, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगने के कारण सिगरेट के मात्र एक पैकेट की कीमत पंद्रह डॉलर ज़्यादा हो सकती है, लेकिन बेलारूस में उसी पैकेट की कीमत डेढ़ डॉलर से भी कम है। ये दस गुना दिमाग चकरा देने वाली बात है। इसलिए अवैध सिगरेट की तस्करी करना वहाँ पर आम बात है, जिसकी वजह से यूरोपीय देशों को हर साल 10 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का टैक्स रेवेन्यू का नुकसान होता है। बमर और ये रूसी तस्कर ये सारा पैसा लेकर भाग गए होते, यानी अगर वे एक छोटी सी बात का ध्यान रखने में असफल नहीं हुए होते तो। अब मैं खुद को विज्ञान के मामले में बहुत अच्छा मानता हूँ, लेकिन यहाँ तक कि एक डिंगस को भी पता होना चाहिए कि एक पेड़ के केंद्र का वजन सिगरेट के पैकेट से ज़्यादा होता है। जब अधिकारी इस विशाल लट्ठे की जाँच करने पहुँचे तो ये पंख जितना हल्का था, उन्हें तुरंत पता चल गया कि यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। हाँ, मुझे लगता है आप कह सकते हैं कि तस्करों का भविष्य उनके तस्करी के सामान की तरह उड़ रहा है। हाँ, धुएँ में। दुखती आँखों के लिए सीट। आपने बहुत सारी अफवाहें सुनी होंगी और ये असल में सच भी है कि ज़िंदगी एक हाईवे है और मैं पूरी रात इस रास्ते पर चलना चाहता हूँ, सिवाय इसके कि अगर वो हाईवे अमेरिका मैक्सिको सीमा पर ना पहुँच रहा हो। बता दूँ कि सिर्फ 2021 में बिना दस्तावेज के लगभग 16 लाख लोगों को ये सीमा पार करने की कोशिश करते हुए पकड़ा गया। बाप रे! और ये भी उनमें से एक जो एक बार में पकड़ा गया था, जब एक 18 साल की महिला ने काले मित्सुबिशी में Calico West port of entry को पार करने का प्रयास किया तो सीमा पर गश्त लगाने वाले कुत्तों को पिछली सीट के नीचे कुछ सस्पिशियस सा छिपा हुआ महसूस हुआ। जब गश्ती एजेंट्स ने उनको उठाया तो उनके नीचे एक 48 साल का आदमी छिपा मिला। बाप रे! तुम्हें पता भी है कि वहां गर्मी कितनी थी? भाई वो आदमी वहां पर पक गया होगा। हालांकि सीटों के नीचे छिपना बेवकूफ़ी भरा काम होता है, लेकिन आप जानना चाहते हैं कि असली पेशेवर क्या करते हैं? वो खुद ही सीट बन जाते हैं। बाप रे!
2001 में एनरिक एग्वेलर कैंचोला के दिमाग में आइडिया आया और उसने अपने आप को सीट के अंदर रखकर उसे बाहर से सिल दिया ताकि वे कैलिफ़ोर्निया के सैन इसिड्रो सीमा पार कर सकें। भाई जरा सोचिए कि सीमा अधिकारी के दिमाग पर क्या गुजरी होगी जब उसने ये देखा होगा। आ, भाई मैं जानता हूँ कि एक गंभीर मामला है, लेकिन एनरिक को यहाँ देखकर मुझे सचमुच में बड़ी गुदगुदी हुई। यार ऐसा नहीं हो सकता कि ये तरीका काम कर जाए। हाँ, मछली पैंट। अगर मैं उड़ रहा होता हूँ तो आराम से उड़ना चाहता हूँ। मैं स्वेट पैंट, हुडी, स्नीकर्स की बात कर रहा हूँ। और आखिरी चीज़ जो मैं चाहता हूँ वो है आठ घंटे तक एक छोटी सी सीट में फंसा रहना। मुझे नहीं पता एप्रन मछलियों से भरा होता है। खैर, शेरोन नाइस स्मिथ ने बिल्कुल यही पहना हुआ था जब वे सिंगापुर से मेलबर्न की तरफ उड़ान भर रही थी। उसने पानी से भरे हुए पंद्रह प्लास्टिक की थैलियां अपने साथ लाई, जिनके अंदर इक्यावन जिंदा मछलियां थीं और इन्हें एक अनयूजुअल कपड़े के साथ लपेटा हुआ था और कुछ मछलियां तो काफ़ी बड़ी थी। एक बैग में क्वीन अरेबेस्क प्लेकोस था, दूसरे बैग में बर्मीज बॉर्डर लोच था और यहाँ तक कि एक बैग में अरोवाना भी था जिसकी होश उड़ाने वाली कीमत सैंतीस हजार पाँच सौ डॉलर है। लेकिन शेरोन के लिए एक दुख की बात यह रही कि वो उस दिन सीमा बल ऑफिशियल्स की पकड़ में आ गई जब अधिकारियों को इसके अंदर से आने वाली लगातार फड़फड़ाहट की आवाज़ पर संदेह हुआ। हम्म, अंडरगारमेंट से, जिसके परिणाम स्वरूप वो अपने अपराधों के लिए सिर्फ नौ महीने की कम्युनिटी सेवा करके बच गई। लेकिन इससे ये भी बहुत बुरा हो सकता था। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ तेरासी हजार डॉलर के जुर्माने और दस साल की सजा की, जो इससे भी बदतर है। ये अपराधी तो वाकई में बच गया भाई। गुप्त आत्माएं। अब समय थोड़ा हिस्ट्री के लेसन लेने का आ गया है। क्या? जी हाँ, आपको क्या लग रहा था तस्करी सिर्फ आजकल होती है? बिल्कुल गलत। लोग तो हमेशा से ही तरह तरह की चीज़ों पर अपना हाथ डालने की कोशिश कर रहे हैं। अगर रोकने की बात करें तो बता दूं कि 1920 और 1933 के बीच अमेरिकी सरकार ने बड़े पैमाने पर बैन लगा दिया था और सभी प्रकार की शराब बैन कर दी। मैन्युफैक्चरिंग, इंपोर्टिंग, ट्रांसपोर्टिंग और सेलिंग सारी चीज़ें एक गंभीर क्रिमिनल अपराध बन गई थी। वाह, रुक जाओ, लेकिन शराब में आखिर ऐसी क्या खराबी है? खैर आज के समय में तो कुछ भी नहीं, लेकिन 1920 के दशक में ये सभी के लिए बिल्कुल मुफ्त थी, जिसके कारण स्वास्थ्य और स्वच्छता भारी समस्या बन गई थी और टैक्स का बहुत भारी बोझ जेलों और गरीब द्वारा बढ़ता जा रहा था। इसलिए सरकार ने बड़े पैमाने पर इस चीज़ को कंट्रोल करने का एक कार्यक्रम करने की सोची, लेकिन सब लोग जो कुछ चाहते हैं वो उसको पाने का रास्ता भी खोज लेते हैं। इसलिए बूट लेगिंग बड़ी आम हो गई थी, क्योंकि नागरिकों को रिफ्रेशमेंट ड्रिंक प्राप्त करने के तरीके मिल गए। कम मात्रा वाली बोतल को आसानी से किसी भी कपड़े में चालाकी से छिपाया जा सकता था। लेकिन क्या किया जाए अगर आप ज़्यादा मात्रा में कहीं पर ले जाना चाहते हैं? खैर तब आप कुछ ऐसा चाहेंगे। लकड़ी के इन ट्रक को बड़ी चतुराई से खोखला कर दिया गया था, जिसमें शराब भर के दी जाती थी। लेकिन अफसोस की बात है कि ये स्मार्ट तस्कर पकड़े गए, क्योंकि जिन दो एजेंट्स को आप यहाँ देख रहे हैं वो इस औषधि की गंध सूंघ सकते थे। लेकिन देखिए, इसे कानूनी घोषित करने की कोशिश में आप और ज़्यादा अपराधी बनने का अवसर पा सकते हैं। तो 1925 तक इसके चलते न्यूयॉर्क में लगभग तीस हजार से लेकर के एक लाख तक अवैध स्पीक इजी क्लब बनाए गए थे, जहां लोग गुप्त रूप से शराब पी सकते थे, अय्याशी पार्टी कर सकते थे। ये जानने के लिए न्यूयॉर्क वासियों पर भरोसा करें, भले ही वो अवैध होता हो।
छुपाने वाली कार। काल्पनिक रूप से कहें तो अगर आप कोई चीज़ अपनी कार के अंदर छुपाने की कोशिश करते हैं तो आप उसे कहाँ रखेंगे? अपनी सीट के नीचे, दस्ताना बॉक्स में? दोनों में से कोई भी बुरा विचार नहीं है, लेकिन ब्लैक शीप इनोवेशन के पिकअप मॉड के समान ये आइडिया कुछ भी अच्छा नहीं है। ज़रा एक नज़र खुद पर डालिए। भाई वाह, जीनियस। उन्होंने इस टोयोटा हिल्स की टेल लाइट्स को मॉडिफाई किया और इसके अंदर एक गुप्त डिब्बा बनाया। अब मुझे ये कहना होगा कि ना तो मैं और ना ही मुझे आशा है कि ब्लैक शीप इनोवेशन इसे किसी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के लिए इस्तेमाल करने के समर्थन में होगा। कहते हैं कि ये बंदूकों, औजारों, मछली पकड़ने की किट के लिए एकदम सही है। मैं तो अपनी लंबी कैंपिंग यात्राओं के लिए उस चकाचौंध चीज़ों से उसको भर दूँगा। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि गलत हाथों में इसका इस्तेमाल बहुत सारी शरारतों के लिए किया जा सकता है। फिर भी ये अब तक देखा गया सबसे बढ़िया स्लीपर नहीं है। बढ़िया देखने के लिए तैयार हो? हम्म, अब मुझे नहीं पता कि इसके लिए कौन सा मास्टर मैकेनिक जिम्मेदार है, लेकिन नंबर प्लेट पनामा की है। वहाँ क्या छिपा है ये बताना कठिन है, लेकिन कानूनी कारणों से मान लीजिए कि सब पैसे के लिए है। और तेजी से आगे बढ़िए। भाई, मैं यूट्यूब की पुलिस के साथ बढ़ना बिल्कुल भी नहीं चाहता। बालों का अजीब स्टाइल। पिछली गर्मियों में जब मैं अपनी छुट्टियाँ मना के अपने घर वापस तुर्की आ रहा था और मैं इन सभी लोगों को अपने सिर पर अजीब पट्टियाँ बांधे हुए देखे बिना नहीं रह सका। मुझे यकीन है वो सभी अपना सिर फोड़ के नहीं आ सकते। खैर, चाहे ये नज़ारा आपको कितना भी अजीब क्यों ना लगे, लेकिन जनाब मगरूब अकबर अली और जुबैर हसन रफ़ीउद्दीन के कारनामे के सामने कुछ नहीं है। उनके विचित्र हेयर स्टाइल ने भारत के चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पुलिस का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया, जिन्होंने उन दोनों को पूछताछ के लिए पकड़ लिया, जिसके बाद ये पता चला कि उनका विचित्र स्टाइल ही उनके बारे में सबसे आपराधिक चीज़ नहीं थी। भाई, उन्होंने अपने अजीब विग के नीचे 24.5 औंस सोने का पेस्ट चिपकाया था। लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं हुई। हवाई अड्डे के कर्मचारियों ने जितनी ज़्यादा तलाशी ली, उन्हें उतना ज़्यादा सोना मिला। उनके मोज़ों से भी सोना मिला और वहाँ से भी। हम्म, इसके बारे में मैं स्पष्ट नहीं बोल सकता। कुल मिलाकर अधिकारियों ने लगभग चार लाख डॉलर का सोना जब्त कर लिया। चीपर्स। चौंकाने वाली बात यह है कि यही ठीक मामला दो दिन पहले भी सामने आया था, जहाँ तीन अलग अलग लोगों को अपने बालों के नीचे सोना छुपाने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। चीपर्स। मुझे यकीन है कि सुरक्षा ने असल में रोंगटे खड़े कर देने वाले अनुभव को इन्होंने महसूस किया होगा। हम्म, समझे? मैं खुद देख लूंगा। हवाई जहाज पर नाश्ता। तो दोस्तों, अगर आप हवाई जहाज़ में हैं तो आधे सफ़र के बाद पेट में गड़गड़ाहट होने से बुरा कुछ भी नहीं है, क्योंकि कभी-कभी हवाई जहाज़ से मिलने वाला खाना सही जगह पर नहीं पहुंचता है। लेकिन आपको बता दूं कि जब एक जर्मन यात्री 2019 में हवाई जहाज़ में चढ़ रहा था तो बर्लिन के शोनफोल्ड हवाई अड्डे पर उसने अपने साथ कुछ अजीब किस्म के स्नैक लिए। जी हाँ, उसकी बाजों के नीचे एटोइल पेटिसरी की ओर से उपहारों का एक डब्बा छिपा हुआ था। हालाँकि करीब से इसकी जाँच करने के बाद कस्टम अधिकारियों ने देखा कि क्रोइसेंट दिखने में कुछ अजीब से लग रहे थे। हम्म, क्या किसी और को भी लग रहा था कि वे थोड़े बहुत अलग दिख रहे हैं? कछुआ भाई जैसे। खैर, जर्मन यात्री के अनुसार ऐसा इसलिए लग रहा था क्योंकि वे चॉकलेटी कछुए थे। हालाँकि ये बिल्कुल झूठा है। जी हाँ दोस्तों, वो उड़ान के बीच में स्वादिष्ट स्नैक के रूप में छिपाकर जहाज़ पर तीन जीवित मोरक्कन कछुओं की तस्करी करने की कोशिश कर रहा था। अब इस जुर्म के बाद उस पर तिरपन हजार डॉलर का जुर्माना लगाया जा सकता है या चार साल तक की जेल हो सकती है। ये पागलपन भरा जरूर है, लेकिन ये सबसे अजीब बात नहीं है किसी ने अपने पालतू जानवर को ऐसे कपड़े पहनाने की कोशिश की है। चीन के ली नामक आदमी ने तो अपने पालतू कछुए को केएफसी हैमबर्गर के रूप में दिखाया था। ये कोई कछुआ नहीं है, सिर्फ एक बर्गर है। हम्म, फिर से कहो। हाँ, एक बहुत ही बेवकूफ़ों वाला झूठ है जिसे पकड़ा जा सकता है। सिवाय इसके कि जब गुआंगझो बेयून अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर सुरक्षा ने ली को सच्चाई से रूबरू कराया तो उसने अपनी बात दोहराते हुए कहा, वहां कोई कछुआ नहीं है, सिर्फ एक हैमबर्गर है। हे भगवान, मेरे दोस्त, इसकी तो बाजू में भी है। मैं जानता हूँ केएफसी के चिकन की खराब प्रतिष्ठा है, लेकिन फिर भी वे उस कुरकुरे चीज को ऐसा तो नहीं बना सकते। एयरप्लेन मोड। हाँ, मैं जब हवाई जहाज़ में बैठता हूँ तो मैं अपना फ़ोन एयरप्लेन मोड में रख लेता हूँ। मैं जानता हूँ इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन पुरानी आदतें मुश्किल से ख़त्म होती हैं। आपको लग रहा होगा कि मैं मूर्ख हूँ, लेकिन अगर आप इस आदमी के साथ बैठेंगे तो आप प्रार्थना कर रहे होंगे कि वो भी ऐसे ही कर ले। होली स्मोक। चीन और हांगकांग के बीच सीमा पर मेटल डिटेक्टर बंद करने के बाद इस चीनी नागरिक को अपने शरीर पर टेप से चिपकाए गए चौरानवे आईफोन की तस्करी करने की कोशिश करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया। क्या ये सिर्फ मुझे लग रहा है कि वो किसी तरह की हत्या कर रहा है? 2015 में आईफोन 5s और 6s बहुत ही लोकप्रिय थे और चीन में इस तरह के अत्यधिक पसंदीदा हैंडसेटों को हासिल करना लगभग असंभव बात थी, इसलिए हांगकांग से यहाँ सामान लाने वाले तस्कर बहुत ज्यादा पैसा कमा सकते थे। ये चौरानवे फोन लगभग पचास हजार डॉलर में खरीदे गए थे, लेकिन इन्हें और ज्यादा कीमत पर बेचा जा सकता था। हालांकि ये हैरान करने वाली बात नहीं है, क्योंकि जब पुलिस ने उस आदमी के रिकॉर्ड खोले तो उन्हें पता चला कि वो पहले भी पकड़ा जा चुका था, जिसका हांगकांग से चीन में सामान की तस्करी करने का एक लंबा इतिहास है। अफसोस ये हमारे दोस्त के लिए अच्छा नहीं रहा। वे आईफोन विकसूट पहने। अच्छी तरह की बात यह है कि वो इससे भी बुरा हो सकता था, जिसके लिए आपको सिर्फ गलत नंबर पर एक संदेश भेजना होगा। हो सकता है कि आप गलती से उस गरीब आदमी के नट्स एक्सप्लोड कर दें। बन इन रबर। इस बात से बुरा कुछ भी नहीं कि आप ट्रिप पे जा रहे हो और गाड़ी का टायर फट जाए। खैर, मैक्सिको के लास क्रूसेस की मारिया इसाबेल मोरेनो इस समस्या के लिए बहुत ही सरल तरीका खोज निकालती हैं। उसके साथ कुछ भी ऐसा ना हो जिससे कि, लेकिन इसके लिए शायद उसको जेल जाना पड़ा। जी हाँ, वहां अपनी 2002 फोर्ड एक्सप्लोर में बैठकर टेक्सास के एल पासो से वो गुजर रही थी, तभी पुलिस ने उसे रूटीन जांच के लिए रोक लिया। पहले तो उनको कुछ भी नहीं मिला, लेकिन फिर उनके कुत्ते को टायरों की भनक लग गई और जनाब इसे इस तरह से कहें तो ये गंध गर्म रबर की तुलना में बहुत ज़्यादा तेज थी। तो जब अधिकारियों ने मारिया के टायरों को डेंसिटी मीटर से स्कैन किया तो उन्हें लगभग एक सौ छियासठ पाउंड इंपोर्टेड मैक्सिकन जड़ी बूटी मिली। और भाई, ये अजवाइन की पत्ती नहीं थी। आपको बता दूँ, कुल मिलाकर उनको पता चला कि इस जड़ी बूटी की दिल दहला देने वाली कीमत बाजार में एक लाख तीस हजार डॉलर से ज्यादा थी। केचिंग इस अवैध सामान को जब्त कर लिया गया। आरोपों का सामना करने के लिए मारिया को कस्टम इन्फोर्समेंट को सौंप दिया गया। ऑफिसर के लिए यह दिन बुरा नहीं था, लेकिन मारिया के मास्टर प्लान का टायर आखिरकार फट ही गया। भगोड़ा परिवार। क्या आप जानते हैं कि जब आपका दोस्त आपको अपनी छुट्टियों के बारे में बताता है और आप मजाक में उन्हें अपनी सूटकेस में पैक करने के लिए कहते हैं? हालांकि ये एक बेवकूफ़ों वाला मजाक है ना, असल में कोई नहीं। हम्म, हम जानते हैं किस तरह किया जा रहा है। जी हाँ, अजीब बात है कि दो माता पिता ने अपने आठ साल के बच्चे को सूटकेस में छिपाकर मोरक्को से कैनरी आइलैंड तक तस्करी करने की कोशिश की। हाँ भैया, सूटकेस में, या कम से कम ऐसा करने के लिए लोगों को काम पर रखा। बता देता हूँ, माताजी और पिताजी दोनों महीनों पहले कानूनी रूप से स्पेनिश आइलैंड में चले गए थे, लेकिन उन्होंने अपने बेटे अडो अटोरा के साथ उनको नहीं लाया गया था क्योंकि उन्हें कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम हुई थी। पहले तो उन माता पिता ने कानूनी तौर पर एडो को अपने पास लाने की कोशिश की, लेकिन अपराधियों ने उन्हें बताया कि उनकी आय राष्ट्रीय आवश्यकता से कम है। इसलिए अडो के पिता ने अपने परिवार को फिर से एकजुट करने का एक अप्रिय तरीका खोजा। जी हाँ, तस्करी। लेकिन लड़के के पिता को इस बात का अंदाजा नहीं था कि जिन लोगों को उन्होंने अपने बेटे को साथ में लाने के लिए मनाया था, उन्होंने उसे एक महिला के सूटकेस में ठूंसने की योजना बनाई। सौभाग्य से सामान के स्कैनर की मदद से एडो का पता लग गया और उसे खतरनाक यात्रा से बचा लिया गया। फिर एक महीने में पूरा परिवार स्पेन में फिर से एकजुट हो गया, जहां लड़के को रहने के लिए एक साल का समय दिया गया और परिवार को ये सोचने का समय दिया कि आगे कैसे बढ़ना है। फिर भी मुझे पूरी उम्मीद है कि उन्होंने इस मुश्किल मामले का सामना करके अपना सबक सीख लिया होगा और अब अडो पहले से बहुत ही बेहतर कर रहा होगा। भाई, इस लड़के को कितना भयानक अनुभव से गुजरना पड़ा है ना, सोच भी नहीं सकते। डरावनी घर वापसी। अब तक हमने कुछ सबसे बेहद चौंका देने वाली चीज़ें देखी हैं जिन्हें लोगों ने अपने साथ विमान में ले जाने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी वो इस कारनामे के सामने कुछ भी नहीं है जो काम करते हुए गिंटा जेरेंट और उनकी बेटी अंके एनुसिक को पकड़ा गया था, जिससे वे लिवरपूल के जॉन लेनन हवाई अड्डे पर अंजाम देने की कोशिश कर रही थी। वे बर्लिन की फ्लाइट के लिए चेक इन के लिए दौड़ रहे थे और साथ ही गीता के पति इक्यानवे साल कर्ट विली जेरेंट को अपने सामने व्हील चेयर पर खींच रहे थे, लेकिन कर्मचारी श्री जेरेंट के बारे में कुछ परेशान करने वाली बात को नोटिस करने से खुद को रोक नहीं पाए। वो बहुत ही शांत था, बिल्कुल भी कोई हलचल नहीं कर रहा था और कोई भी उसे अच्छी तरह से नहीं देख पा रहा था क्योंकि उसने अपने चेहरे पर बड़ा काला चश्मा पहना हुआ था। तभी एक बहादुर स्टाफ मेंबर ने अपने कदम आगे बढ़ाया और उनकी नब्ज की जांच करने लगा, जिसके बाद उसके होश उड़ गए। वो कुछ भी नहीं समझ पाई क्योंकि उसे महसूस हुआ कि मिस्टर जेरेंट ठंडे और चिपचिपे पड़ गए थे। बाप रे, कर्ट तो मर चुका था। इसके अलावा शरीर की जांच पड़ताल करने के बाद एक्सपर्ट्स ने इस बात का पता लगाया ये जनाब बारह घंटे पहले मर गए थे। बाप रे, गिट्टा और अंके को एक शव की सूचना देने में विफल रहने के कारण गिरफ्तार किया गया, लेकिन उन्होंने दावा किया कि जब वे अपने घर ओल्डम में टैक्सी में बैठे थे जो यहाँ से लगभग एक घंटे की ड्राइव की दूरी पर है। तब कर्ट पूरी तरह से जीवित था। निसंदेह वो पीला और रस्सी जैसा दिख रहा था, लेकिन वे इस बात पर अड़े थे कि उसमें जान थी, इसलिए असली बात पता नहीं चल पा रही थी। उन्हें लगा कि वो बस थक गया है, लेकिन पता चला कि कर्ट थक गया था, लेकिन इस नश्वर नरक से और लंबी नींद के लिए वो सो गया था। कितनी अजीब बात है कि वो जो कह रहा है वो सच है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन बाद में उन्हें बिना किसी आरोप के रिहा कर दिया गया। फिर भी ये उन सबसे अजीब कहानियों में से एक है जो मैंने शायद कभी नहीं सुनी है। मैं बस ये आशा कर रहा हूँ कि वे उसे ऑयल वाली सीट पर नहीं बिठाते। हर बार जब आपको झंझनाहट महसूस हो तो एक मरे हुए आदमी के सामने से गुजरने की कल्पना करना। तो यहाँ होता है वीडियो का अंत। दिन भर खराब अपराध के भंडाफोड़ करने के बाद अपने जूते उतारना अच्छा लग रहा है ना? इनमें से किस षड्यंत्रकारी बदमाश ने आपको सबसे ज्यादा चौंका दिया? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर बताएं और हाँ, देखने के लिए शुक्रिया।